चलिए आज हम करते हैं waste material ka best use. जी हाँ, मैं अनुराधा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Be simple Anu में। और आज मैं आपको वेस्ट चीज़ का बेस्ट यूज़ करके दिखाऊंगी। ये था बिल्कुल डस्टबिन में मैं डालने वाली थी, तभी मुझे आइडिया आया। अक्सर आपने खाना जब हम ऑर्डर करते हैं तो उसके साथ में इस तरीके के होल्डर आते हैं, ये खाना गर्म करने के लिए या फिर आप उनको बोल को रखने के लिए आते हैं, और इसके अंदर कैंडल जला के हम उसको गर्म भी कर सकते हैं। तो मेरे पास ये रखा हुआ था, काफ़ी दिन पहले हमने कुछ मंगाया था तो उसके साथ आया था। तो अब दिवाली की सफाई में मैं इसको फेंकने वाली थी, फिर मैंने सोचा कि चलो इसका मैं कुछ <laughs> इसका हम कुछ और ही एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ पेंट ले लिए हैं, ब्रश ले लिया है। अब हम इस पर करेंगे पेंट। मैं येलो कलर कर रही हूँ, इसका बेस तैयार कर रहे हैं पहले हम येलो का। येलो का मैंने डबल कोट किया है क्योंकि मिट्टी का कलर था तो वो दिख रहा था सारा, मतलब कोई डार्क कलर करेंगे आप, मैं अगर इस पर ब्लू करती तो शायद एक ही कोट में छुप जाता, पर येलो पे ये दिख रहा था। पर येलो पे और बाकी के कलर अच्छे से उभर के दिखते हैं, इसलिए मैंने येलो किया। ऊपर की साइड हम इस पर रेड कलर यूज़ कर रहे हैं। जो ऊपर की साइड बची हुई है ना, किनारी जो इसकी बची हुई थी, उस पर मैंने रेड कलर कर दिया है। पूरे पे हमने रेड ही यूज़ किया है। उसके बाद में फिर हम इसमें और कलर यूज़ करेंगे। और आप देख सकते हैं कि येलो के साथ में रेड कलर बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत ही सस्ता और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुआ है, मैं कह सकती हूँ। अगर आपके पास ऐसा कुछ है तो ज़रूर आप उस पर ये ट्राई करके देख सकते हैं। अंदर की साइड मैंने वाइट कलर कर दिया क्योंकि अंदर मिट्टी का कलर जो था वो ज़्यादा अच्छा मुझे नहीं लग रहा था। नीचे की साइड मैंने कलर नहीं किया क्योंकि वो तो नीचे रखा रहेगा, वो दिखेगा नहीं, तो उस पर करने की ज़रूरत नहीं है। अब जो ऊपर डिज़ाइन उभरा हुआ आपको मैं दिखा रही थी, उस पर मैंने इस पर लाइन बना दी है ग्रीन, ब्लू और रेड कलर की। तो जो लाइन जैसे डिज़ाइन इस पे बना हुआ था, मैंने सेम उसी के ऊपर इसका जो है वो कलर यूज़ किया है। तो इससे इसका जो डिज़ाइन है वो उभर के आया, निखर के आ रहा था, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो मैंने ग्रीन और ऊपर की साइड मैंने इस पर ब्लू किया है। रेड के साथ ब्लू अच्छा लग रहा था और ग्रीन भी अच्छा लगता है। इसी तरह से नीचे की साइड मैंने रेड कलर जो है वो यूज़ किया है। और ऊपर की साइड मैंने इसमें कुछ फेविकॉल की हेल्प से इस पर मिरर लगा दिए हैं। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था, इसमें चार चांद लग गए आप कह सकते हैं। मैं इसके सूखने के बाद मैंने इसमें कैंडल भी आपको जला के दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं बहुत अच्छा बना है। अगर आपके पास भी ऐसा कुछ है तो ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये रही आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। Thank you, thank you for watching.